Hello everyone, welcome to Civilstap, this is Nidhi. आज मैं आपको UGC NET paper 1 जो कि आपका जर्नल पेपर होता है उसका unit 6 that is Logical Reasoning उसका syllabus डिस्कस करने वाली हूँ आपके साथ बिल्कुल ही डिटेल में। ठीक है, मैं आपको बताऊंगी कि किसके अंदर जो है आपके कौन से टॉपिक्स आते हैं और कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और किससे कितने ज़्यादा क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं। ठीक है, चलो सबसे पहले हम according to UGC NET NTA की जो साइट है आपकी उसके अकॉर्डिंग syllabus ये आपको गिवन है। जैसे इसमें क्या क्या आएगा आपको, स्ट्रक्चर क्या है, आर्ग्यूमेंट क्या होता है, स्टेटमेंट किसे कहते हैं, then moods and figures क्या है, formal and informal fallacies, uses of language, connotation, denotation. अब ये ऐसे आपको देख के जो है syllabus इतना क्लियर नहीं हो रहा होगा। Evaluating and distinguishing between deductive and inductive reasoning, analogies, Venn diagram, simple and multiple use of validity arguments, Indian logic फिर आ गया आपका, इसमें प्रमाणास जैसे प्रत्यक्ष हो गया आपका, अनुमान, उपमान, ठीक है, शब्द क्या होता है, अर्थपति। तो ये आपका ओवरऑल syllabus है Logical Reasoning का। अब इसको अगर मैं बहुत ही सिंप्लीफाई करके बताऊं आपको syllabus, ठीक है, तो बेसिकली जो आपका Logical Reasoning है वो आपका दो पार्ट्स में डिवाइड है। पहला पार्ट जो है आपका वेस्टर्न लॉजिक कहते हैं हम उसको, वेस्टर्न Logical Reasoning है वो आपका। Then एक पार्ट है जो आपका वो है इंडियन लॉजिक, तो उसमें जो है आपके प्रमाणास, बुद्धिज़्म, ठीक है, न्याय, तक्षशिला, ये सारी जो है आपकी चीज़ें इंडियन लॉजिक में आ जाएगी। तो दो पार्ट्स में जो है मैंने आपके syllabus को डिवाइड किया हुआ है। तो सबसे पहला जो हमारा पार्ट है वो है वेस्टर्न लॉजिक। तो वेस्टर्न लॉजिक में देखो आपके कौन-कौन से बेसिकली टॉपिक आ जाते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे करना है स्टेटमेंट का मीनिंग। स्टेटमेंट किसे कहते हैं, ठीक है, जैसे कि स्टेटमेंट की आपकी ट्रुथ वैल्यू होती है, कोई भी स्टेटमेंट जो है या तो आपकी सही हो सकती है या गलत हो सकती है, उसके बीच में वो कुछ भी नहीं हम कह सकते कि क्या है वो, ठीक है। Then proposition, argument किससे बोलते हैं, जैसे जब आप किसी से आर्ग्यूमेंट करते हो तो उसके लिए आप कुछ प्रूफ या कुछ एविडेंस के बेसिस पे आर्ग्यूमेंट करते हो, उनको हम प्रीमाइसिस कहते हैं, ठीक है। इन्फ्रेंस, जैसे आप जब प्रीमाइसिस, जब आप एविडेंसेस देते हो अपने आर्ग्यूमेंट के अगेंस्ट या उसके फेवर में, तो उससे जो हम इन्फ्रेंस निकालते हैं, कंक्लूजन निकालते हैं, उसे इन्फ्रेंस कहते हैं। Then syllogism, आपका सिलॉजिज्म का पैटर्न होता है आपका, जैसे कि आपका इसका पी वन, पी टू, फिर कंक्लूजन होता है, ठीक है, ये भी पढ़ेंगे हम। Then structure and types of statements, जैसे आपकी कितने टाइप्स की स्टेटमेंट्स होती है, एक तो आपकी ऑल वाली होती है, नो वाली होती है, सम वाली होती है, सम नॉट वाली होती है।
Then types of arguments, इसमें आप पढ़ोगे वैलिड आर्ग्यूमेंट किसको बोलते हैं, इनवैलिड आर्ग्यूमेंट किसको बोलते हैं, साउंड क्या होता है, अनसाउंड किसे बोलते हैं। फिर ऐसे ही आपका इंडक्टिव रीजनिंग में स्ट्रॉन्ग आ जाता है वर्ड वैलिड की जगह, इनवैलिड की जगह वीक आ जाता है, एंड साउंड की जगह कोजेंट एंड अनसाउंड की जगह अनकोजेंट आ जाता है। उसके बाद आपकी आ जाती है टर्म्स क्या होती है, मेजर टर्म किसको बोलते हैं, माइनर टर्म किसको बोलते हैं, मिडल टर्म किसको बोलते हैं, ठीक है। Then moods and figures, moods में हो गया जैसे आपका ए ई आई ओ से ही आपका जो है ये वाला सॉल्व होता है मूड्स। फिगर में आपका सब्जेक्ट सब्जेक्ट है या प्रेडिकेट प्रेडिकेट है, ठीक है। मिडल टर्म कहाँ पे है, ये आपका फिगर्स में आ जाएगा। ये पूरा डिटेल में मैं आपको पढ़ाऊंगी इसमें, तब आपको क्लियर हो जाएगा। तो देखो ये आपका मैंने थोड़ा बाइफिकेट करके इसमें सब टॉपिक्स या छोटे छोटे जो टॉपिक्स हैं उसमें मैंने ये डिवाइड कर दिया है, इससे आपको ईजी हो जाता है। आपको जब भी पढ़ना होता है ना UGC NET में, तो आपको syllabus के अकॉर्डिंग नहीं, आपको टॉपिक वाइज पढ़ना होता है, ठीक है। देन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टर्म्स, इसमें आप पढ़ोगे डिस्ट्रीब्यूटेड किसे बोलते हैं, अनडिस्ट्रीब्यूटेड किसको बोलते हैं, प्रेडिकेट डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है या सब्जेक्ट किसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, ये सारा पढ़ोगे। Then square of opposition very important, ठीक है, इसमें से आपका क्वेश्चन बनता ही बनता है ए ई आई ओ। इसमें जो है हम आपका शॉर्टकट मेथड से सॉल्व करते हैं इसको, ठीक है। तो इसकी सारी ट्रिक्स बताऊंगी मैं आपको। देन इमीडिएट इन्फ्रेंस किसको बोलते हैं, ट्रू फॉल्स या डाउटफुल। जैसे कि अगर मैं ऑल स्टेटमेंट पे हूँ तो अगर मैंने सम पे जाना है तो वो ट्रू होगा या फॉल्स होगा, ये भी आपका सॉल्व होता है, इसी से सॉल्व होता है आपका। और इसकी एक और ट्रिक होती है, वो मैं आपको पढ़ाऊंगी। Then formal and informal fallacies, fallacies very important. सब आजकल जो क्वेश्चन ज़्यादा बन रहे हैं फैलेसीज से बन रहे हैं आपके, और, और भी नई तरीके की फैलेसीज आ रही हैं। फैलेसीज होती है जो जैसे हम मिथ जिसे बोल सकते हैं। देन कॉनोटेशन क्या होता है, डिनोटेशन क्या होता है, एक्सटेंशन, इंटेंशन, इसमें भी आपका आ जाता है। इंक्रीजिंग कॉनोटेशन किसे बोलते हैं, डिक्रीजिंग कॉनोटेशन किसे बोलते हैं, इंक्रीजिंग डिनोटेशन किसे बोलते हैं, ये कुछ भी आ सकता है आपको, ठीक है। तो ये आपका जो है वेस्टर्न लॉजिक का syllabus है, समझ आ गई बात। ये आपका सारा वेस्टर्न लॉजिक का पार्ट है। अब इंडियन लॉजिक में क्या आता है एग्जाम में, ये देखते हैं। इंडियन लॉजिक में आता है आपका सबसे पहले स्कूल ऑफ थॉट्स, कि कितने आपके टाइप्स के स्कूल हैं पुराने ज़माने में होते थे और उन, उनका जो है उनका क्या क्या विचार होता था। जैसे कि आपका बुद्धिज़्म हो गया, जैनिज़्म हो गया, उनका क्या क्या जो है किस बेसिस पे वो, अब उनकी धारणा क्या थी, ठीक है। जैसे बुद्धिज़्म एनलाइटमेंट को ज़्यादा प्रमोट करता था, ठीक है। न्याय पढ़ोगे, इसमें काफ़ी चीज़ें पढ़ोगे। देन मीन्स ऑफ नॉलेज, हमें नॉलेज कहाँ कहाँ से मिलती है, जैसे अभी आपने syllabus में देखा शब्द से नॉलेज मिलती है, या फिर आपको देखने से आपके जो, अ, सिक्स सेंसेस आपको जिसको बोलते हो उससे नॉलेज मिलती है, ठीक है, रीडिंग से नॉलेज मिलती है, तो कहाँ कहाँ से नॉलेज मिलती है। देन प्रमाणास, देन आपका हेत्वाभास। जैसे आपका वेस्टर्न लॉजिक में फैलिसीज हैं, वैसे ही आपकी इंडियन लॉजिक में भी फैलिसीज होती हैं जिसको हम बोलते हैं हेत्वाभास। तो इसमें भी आपके अलग-अलग टाइप के जो है वो फैलिसीज देखने को मिलेगी। और इंडियन, अ, वेस्टर्न लॉजिक में आपकी जो फैलिसीज होती हैं वो भी दो टाइप्स की होती हैं, फॉर्मल फैलिसीज होती हैं, इनफॉर्मल फैलिसीज होती हैं। तो Logical Reasoning जो है वो आपने पहले भी कभी नहीं पढ़ा होगा, आपने मैथमेटिकल रीजनिंग ज़रूर कभी ना कभी किया होगा, पर Logical Reasoning ये वाला जो यूनिट है आपका वो बहुत ही न्यू है, तो आपको इसकी ट्रिक्स सीखनी पड़ती है और इसके क्वेश्चंस ट्राई करने पड़ते हैं, तभी ये वाला जो है यूनिट आप समझ पाओगे। अगर आप ये खुद थियोरेटिकल पढ़ोगे बुक से तो ये आपको समझ नहीं आएगा। समझ में आई बात? तो ये आपका इंडियन लॉजिक का सारा हो गया syllabus, ठीक है। तो इसके अंडर जो है कुछ सब टॉपिक्स हैं, जब मैं पढ़ाऊंगी तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। एक बार फिर से देख लेते हैं। वेस्टर्न लॉजिक में आपका meaning, structure, types, mood, figure, terms, उसके बाद distribution of terms, square of opposition, immediate inference, formal informal fallacies, connotation, denotation, ठीक है। देन इंडियन लॉजिक में आपका school of thoughts, means of knowledge, pramanas and hetvabhasa. तो ये आपका है Logical Reasoning का syllabus. आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है, ठीक है, किसी भी सब्जेक्ट से लेकर या कोर्स से लेकर, तो आप जो है दिए गए डिस्क्रिप्शन नंबर पे जो है वो आप कॉल कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात कि जो हमारा बैच है वो ट्वेंटी जुलाई से स्टार्ट होने वाला है UGC NET का। तो अगर आपको जो है पेपर की तैयारी करनी है, अच्छे से करनी है तैयारी, तो प्लीज़ आप जो है एनरोलमेंट करवा लीजिए जल्दी से जल्दी। और हमारा जो ये टेलीग्राम चैनल है इस पे आप UGC NET या और भी एग्ज़ाम्स जो है सिविल स्टेप करवाता है, टीचिंग एग्ज़ाम्स, उसके नोट्स आप यहाँ पे ले सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप फॉलो कर लीजिए, इसमें आपको फ्री कंटेंट मिलेगा, कोई पेड कंटेंट नहीं है। देन हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करिए और आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और आगे जो है मैं वीडियो लेकर आऊँगी, और भी यूनिट्स हैं जो आपके पेपर वन के, उनका भी syllabus आपको डिटेल में बताऊँगी, ठीक है।